एक मित्र का प्रश्न है कि राहु की महादशा में किस प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न होती हैं? राहु के नाम से भी डरा जाता है। राहु नाम से ही डराता है। राहु जब महादशा में आता है या राहु की महादशा जब स्टार्ट होती है और पहले राहु के अंतर राहु आते हैं तो वह क्या होता है? ऐसी सिचुएशन में क्या होता है? देखिए, सबसे पहले तो राहु कौन से घर में है, कौन सी राशि में है, कौन से नक्षत्र में है, यह देखने वाली बात होती है। यदि आपका राहु उच्च का है, जैसे मिथुन राशि में राहु उच्च का माना जाता है, दसवें घर में लाल किताब के हिसाब से दसवें घर में राहु उच्चतम माना जाता है, तो उसकी रेमेडीज और हैं। सब प्रकार की अलग अलग रेमेडीज होती हैं, सब प्रकार के लोगों के लिए अलग अलग रेमेडीज होती हैं। सामान्य रेमेडीज कौन सी हैं? अगर आपके राहु, आपको पता चला कि राहु के अंतर राहु आ गया है और वह भय उत्पन्न कर रहा है, पहले तो करता क्या है, जब राहु के अंतर राहु आता है तो व्यक्ति गलत लोगों के कनेक्शन में आ जाता है। इल्यूजन्स, नेगेटिव थॉट्स, लोगों का आपको गलत तरीके से समझना, आपका कनेक्शंस गलत हो जाने और आपको टेम्पटेशंस आनी, इल्यूजन्स आनी, रातों की निद्रा में समस्या आ जानी। इवन कुछ लोगों के अगर राहु अष्टम हो या राहु पितृदोष बना रहा हो तो ऐसे व्यक्तियों के लिए तो वह सुसाइडल थॉट तक लेके आता है। अपने परिवार से दूर होने के योग बन जाते हैं। आप किसी किसी को अच्छा नहीं समझते हैं। राहु की महादशा में राहु जब अंतर आता है तो राहु क्या है? धूम्र, धुआँ, और राहु के पास धड़ नहीं है। तो पहली बात तो राहु के अंतर जब राहु आता है तब आप इसके ऊपर की समस्याएँ मान के चलें। इसके ऊपर क्या है? ब्रेन। तो ब्रेन की वर्किंग स्लो हो जाती है। आप कुछ भी करते हैं, आप अपने डिसीजंस में जो है उतने परिपक्व नहीं रह जाते। आप बहुत ही समझदार हो सकते हैं, परंतु उस समय आपके डिसीजंस फलीभूत गलत तरीके से होते हैं। आपको लोग ही ऐसे मिलते हैं, कनेक्शंस ही ऐसे मिलते हैं, या फिर पारिवारिक झंझट, पारिवारिक ग्रह कलेश और इस प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं। कोई ऐसा रोग आ जाता है जिसके कारण आप जो है वो उस स्थिति से निकल ही नहीं पाते, उसका निदान ही नहीं हो पाता। रोग चाहे छोटा सा होगा, आपको इलाज नहीं मिल पाएगा।
आप कोई दवाई लेंगे, वो रिएक्ट कर जाएगी। आप कोई बिज़नेस नया शुरू करते हैं, कोई लैंड नहीं खरीदते हैं, वो फंस जाती है। ऐसे टाइम में स्पेशली साउथ फेसिंग घरों में जो लोग रहते हैं, उनके लिए तो यह प्रॉब्लम बहुत बड़ी होती है, क्योंकि साउथ फेसिंग कहीं ना कहीं राहु से संबंध रखता है। कैसे रखता है, फिर बात करेंगे इसके बारे में। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति क्या करे? सबसे पहली बात, राहु इल्यूजन है, धूम्र है। यदि आप कोई नशा करते हैं तो छोड़ दें। राहु की महादशा में आप जितना सात्विक रहेंगे उतना बचे रहेंगे, स्पेशली राहु के अंतर जब राहु हो। दूसरा, रुद्राक्ष अपनी राशि के अनुसार धारण करना चाहिए। तीसरा, शिव की पूजन करना चाहिए। कैसे? शिव पंचाक्षरी मंत्र है, महामृत्युंजय मंत्र है। राहु की शांति के लिए आप राहु से संबंधित जो वस्तुएँ हैं वह अलग से वीडियो आपको दी जाएगी। कैसे करते हैं, कैसे हम जल्दी से जल्दी इससे निदान पा सकते हैं, वह सब आपको बताया जाएगा। राहु से संबंधित जो समस्याएँ हैं वह उनका निदान भी राहु ही करते हैं, या फिर बजरंग करते हैं, या फिर शिव करते हैं। भ्राम ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः, यह राहु का जो तांत्रिक मंत्र बोला जाता है, बीज मंत्र बोला जाता है। राहु की महादशा में इसे जरूर करें। अगर चंद्र आपका राहु से ग्रसित है, यदि सूर्य आपका राहु से ग्रसित है, या राहु ऐसी जगह पे बैठा है जिसमें आपके जीवन में जो आप चाहते हैं उससे ऑपोजिट हो रहा है और राहु की महादशा आ गई है, तो सात नारियल लें। सात नारियल काले कपड़े में बांध के राहु काल में जल प्रवाह कर दें। अगर राहु काल में नहीं कर सकते हैं तो सोमवार को कर दें। काले तिल जो हैं उनको जल में डाल के 40 दिन लगातार शिवालय में जाके शिवलिंग पर अर्पित करें और ओम नमः शिवाय का जाप करें। पंचमुखी रुद्राक्ष सोने में जड़कर, अगर सोने में नहीं जड़ सकते हैं तो आप चांदी में भी जड़ सकते हैं। तीन पंचमुखी रुद्राक्ष आप चांदी के चेन में धारण करें, या सफेद, अगर वो नहीं कर सकते हैं तो उसका एक और तरीका है, आप सफेद धागा भी ले सकते हैं। उसके साथ में अपनी राशि के अनुसार रुद्राक्ष तो पहनना ही चाहिए अगर राहु की महादशा है तो।
महामृत्युंजय का जप कीजिए या करवाइए, क्योंकि रोग जो है ना, वह आते हैं राहु की महादशा में और राहु के अंतर जब राहु आ जाए। यदि कुंडली में सिक्स हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस जुड़ रहे हों तो हम कह देते हैं कि आपकी हॉस्पिटलाइजेशन होनी है तो आप जाके पहले तो दो दिन के लिए हॉस्पिटल में एडमिट हो जाइए, क्योंकि राहु अपना काम करेगा। और उसके साथ में राहु की शांति का जो अनुष्ठान है वो करवा लें। गोमेद राहु की महादशा में पहनना चाहिए। वो गोमेद के बारे में क्या होता है, कैसा होता है, उसकी क्या पहचान होती है, कैसे पहने, वो सब वीडियो आपको अलग से दी जाएगी। उसके साथ में राहु की महादशा में आप सफेद तिल, काले तिल, चावल, है ना, और शक्कर ये लेके जाएँ। अगर वो एनर्जाइज्ड हो महामृत्युंजय से या राहु मंत्रों से, वह एक बहुत ही अच्छी और अचूक औषधि के रूप में, माफ कीजिए, अचूक, वह आपके लिए एक अचूक निदान बन जाता है। आप क्या करें, उसको सवा किलो ले लें, अभिमंत्रित लें तो ज़्यादा अच्छा, उसके लिए आप आनंद हो से संपर्क कर सकते हैं। एक मुट्ठी लें और किसी कच्ची जगह पे डेली डाल दें, जहां पे चींटे चींटियां आके खा सकें उसे। आप देखेंगे, अच्छा इसमें एक और चीज है, वृक्ष की जड़ में इसे नहीं डालना है, नहीं तो वह वृक्ष मर जाता है। इसको आपको वहां डालना है जहां पे वृक्ष की जड़ नहीं है, इस बात का ध्यान रखना है। यह बहुत ही अच्छा रेमेडी है। 43 डेज अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में आपको बदलाव महसूस होगा।